तो निखत दोस्तों स्वागत हैप का मारे चनल शेयर मारकेट में बात करेंगे टटा कोफी के बारे में यहां पर लगाता है और पांच दिन से गिरावट देखने को मिल रही है आज की बात करें तब भी हमें डाइप पर सेंट की यहां पर नेगेटिव ट्रेंड देखने को म बनाया वो बनाया था 181 का तो हाई के कोडिन दिखा जाए तो आज अच्छा खासा कंपनी ने हाई बनाया बट बाद में से ज़्यादा हाभी हो गए और स्टॉक को नीचे लिया है रिटर्न की बात करें तो आप यहां पर देख सकते हैं कि वन वीक में टू माइनस से समझ सकें देखिए क्वाटर टू क्वाटर में रिजल्ट नहीं चेक करना पसंद करता क्योंकि क्वाटर में बहुत चीदे वैरी करती हैं लेकिन हम यहां पर एन्वल निकाले हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि कंपनी ने दोजार अस्ताना से लेके 2021 तक हमें अच् और गिर के और आए दिखे अगर आप इसका मैक्स चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं कि पहले यहां पर ता उसके बाद यहां पर डाउनफोल देखने को मिला फिर अप्ट्रेंड हुआ फिर डाउनफोल हुआ अब यह वापस 2020 के बाद यहां पर तक्रीवर अपने ओल और यहां पर जाना था और जैसे कि यहां पर बात करें तो छे मंत में 62% के रिटर्न है इतने स्टॉक भाग चुका है कि इसे अब थोड़ ऐसा यहां पर ब्रेक भी चाहिए और यह इसका शायद रिजिस्टेंस लेवल भी बन सकता है तो आपको यहां पर क्या करना चाहिए देखिए अगर स्टॉक अच्छा नहीं होता तो मैं आपको यहां से अड़वाईज देता कि आप सेल करके बाहर आजएं लेकिन स्टॉक बहुत दारा फंडामेंटली स्टॉंग है अब इसे एक एक एक्जाम्पल के साथ समझेए जैसे कि इसकी मैनेजमेंट आपने जानते इसने भी इंपलोई जाए उनका ध्यान रखा जाए जो उनके कंजूमर से उनका ध्यान रखा जाए इनफेक्ट अगर हम यह भी बात करें नोर्मल डटारें जी की बात करें तो टाटा ने अपनी कंपनी के 33 लैक एंपलोई को वैक्सिनेशन दिया तो आप यहीं से आइडि अगर आपको अच्छे रिटर्न आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे तो अगर आप इसके बार में डेटेल में वीडियो बनाई है और मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्चर में देदूंगा आप वहां पर जाकर चकाउट कर सकते हैं तो अभी के लिए दोस्तों इतना है अगर आपको वीडियो ची लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर नहीं है और सब्सक्राइब जरू कीचेगा